हेलो दूस्तों टगनेरों उसमें आप लोग का स्वागत है और आज रेट्टों शुरू करते हैं उससे पहले आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग ने मुझे सपोर्ट किया प्यार दिया और आज इस वज़े से हम जो छे लग सब्सक्राइबर को क्रॉस कर द ही रहे और ऐसे आप सपोर्ट बनाई रखना मुझे जैनुएन फॉलवर्स चाहिए मुझे ऐसे नहीं कि बस एकदम से तेजी से आगे बनना है बस मुझे आप लोग का प्यारों सपोर्ट ऐसे ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए और आज मैं आप लोग लिए बहुत सारी टेक्नूस लेक्या गया हो हमेशे की तरह क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरी टेक्नूस बढ़ी लेंदी हो लेकिन बहुत सारे इंफॉर्मिशन आप लोग को मिल जाए तो जड़ा देव इसने करते हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए हमेशे की तरह इसी आपका सपोर्ट बना बता है कि वीवो का जो नेक्स ए और नेक्स एस है जो चैना में रिसेंटली लांच हुआ था जो काफी एक्साइटिंग फोन ता जिसमें आप लोगो 91.2 परसें स्क्रीन टू बोडी रिशियो मिली थी एक पॉप-प कैमेरा मिला था एक दो अलगले एक विरेंट एक स्नाप प्राइस में आएगा क्योंकि जो X21 अभी रिसेंटली लांच हुआ है अंडर डिस्प्ले वाला वो आपको स्नाप्वेगन के 660 के साथ में 36,000 में मिल रहा है तो बता है जो नेक्स ए है स्नाप्वेगन 710 वाला वो 30-35 जो इंडिया में लांच होगा और जो स्नाप्वेगन 845 जो higher rent दे वो 40-0 रुपे में इंडिया में जो वो लांच होगा आप मुझे नहीं बता शायद से कर भी सकता है शायद सर नहीं भी कर सकता है क्योंकि अगर उसको मार्केट में श्टेबल रहना है तो वो ही शायद से ये भी कर सकता है अब देखते है मीड ऑफ जुलाइम आएगा obviously मेरे पास भी आएगा तो मैं आप लोग को इसके बारे में जरू से जो बता दोगा तो यहां पर इंडिया के अंदर एक सर्वे किया गया था जहां पर बताया है कि इंडिया के लगबख से 24 परसंट लोग ऐसे जहां पर उन्हेंने कमिट किया है कि जब भी वह ऑनलाइन ट्रांशेशन करते तो उनके साथ में यहां पर वो फ्रॉड होा है लगबख से चार में से एक लोग यहां पर जो कौन कमिट कर रहे हैं कि उनके साथ यहां पर एसी कुछ सर्वे की गए थी और म मैंने भी आपको यहाँ पर एक वीडियो बना के बतायाता नहीं देखाया तो उपर की तरफ काट डे तो आप जल्दी से जाए कि देख लेना online fraud में आपको कैसे trick करते हैं स्रिफ आप online ही नहीं बलकि phone करते हैं और आपको यहाँ पर trick करते हैं और यहाँ पर बतायाता है कि WWE 2K19 जो वह October 9 को जो वह launch होगा जहाँ पर इसके दर आप लोगो Xbox One, PS4 और PC में जो वह देखने को मिलेगा साथ में यहाँ पर इनके दो अलग-अलग edition आएगए एक आपको Deluxe Edition होगा और दूसरा Collectus Edition होगा और कुछ promotional contest भी चलेगा जिसमें एक million dollar यहाँ पर लोग जीट सकते हैं और जो cover photo होने वाला है वो है AJ Styles AJ Styles आप जो 2K19 के cover photo में होगा तो यह कुछ details यहाँ पर WWE 2K19 की तरफ से आई है जो काफे सब लोग wait कर रहे थे upcoming WWE 2K क्या होगा इसमें क्या नहीं होगा तो finally यहाँ पर यह आ चुका है और आने वाले समय के इंदर जैसे इस पर और information आती है मैं आप लोगो ज़रू से update कर दूगा तो एक और चोटा सा update आपको अपने इस tech news में दे रहेता हूँ मेरे पास यहाँ पर आ गया है Mi Band 3 जी हाँ आपको पताईए कि Xiaomi हमें कुछ नहीं देगा तो इंडिया में उसके phones launch होने से पहले ही मैं आप लोगो सारे Xiaomi के phones के unboxing देने की कोशिश करूँगा और सबसे पहला जो छोटा प्रटक है न वो Mi Band 3 है वो हमारे पास यहाँ पर आ गया है तो इसका unboxing आप लोगो को मैं कल सुबह देने की पूरी की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा तो यहाँ पर Xiaomi के तरफ से ख़बर आ रही हो Xiaomi का जो Mi UI 10 है मैं जानता हूँ कि इंडिया के अंदर काफी सारे लोग वेट कर रहे हैं अपने phone के अंदर Mi UI 10 के update के लिए लेकिन हम सभी लोग को बता है कि Xiaomi हमें कितना रूलाता है एक update पूश करने के लिए लेकिन मैं आप लोग को एक list दिया हूँ अपने description में जहां पर अगर आप इंडिया के अंदर यह सारे Xiaomi के phones यूज करते हैं तो consequence phone के अंदर आप लोग को Mi UI 10 का global beta ROM मिलेगा वो सारी list में आपको description में दिया हूँ आप वहाँ पर जाके check out कर सकते हैं जबी भी Xiaomi push करेगा आप लोग को इन सारे eligible devices के अंदर update मिल जाएगे तो जरू से जाएए और वो list को जो चेक कर देजिए और साथ में पर Xiaomi का जो Mi Max 3 है बताया दारे कि 10R certification पर जो वो देखा गया है इसका मतलब यह वाला smartphone बहुत जल्दी जो चाहना के अंदर launch हो सकता है अब लेकिन जो 10R certification भी यह phone leak होके आ गया है इसके अंदर यहाँ पर कुछ चीजे जो वो rumors आ रहे थे उससे contradict करीए क्योंकि previously यहाँ पर बता दे रहे कि snapback का 710 वाला processor होगा Mi Max 3 में लेकिन अब यहाँ पर एक unknown octa core snapback का 1.8 GHz वाला processor है जो हमें point out कर रहा है snapback के 636 वाले processor पर लेकिन यहाँ पर remaining specific इंच की बात कर रहे है तो इसमें बता रहे है कि आपको 6.99 इंच की full HD plus की display मिलेगी जो अभी तक का सबसे बड़े screen वाल आपको phone मिलेगा 5400 इमिज के आपको massive इसमेफ जो वो battery मिलेगी अलाग लग storage variant के साथ में आएगा 3, 32, 4, 64, 6, 128 और dual rear facing camera भी आपको मिलेगा इसके अंदर देखते हैं यहाँ पर Mi Max 3 वाकई में एक ऐसा version आएगा शाय से लाइटर वर्जिन भी हो सकता है और जो premium वाला होगा उसमें आपको snapdragon 710 मिल सकता है तो यह तो जभी Xiaomi उसको reveal करेगा चाइना के अंदर तभी मैं आप लोग उसके फर additional information जो वो दे दूँगा तो यहाँ पर अगर आप students है अगर आप wait कर रहे हैं कुछ अच्छे budget laptop purchase करने के लिए तो flip card पे lap it up का जो वो sale शूरू हो चुका है 19 June यानि की आज से और सिफ 21 June तक का मैं आपको sale की link description में दिया हू आप वहाँ पर जाकि अपने इसाब से check out कर सकते हैं अगर आपको laptop purchase करना है budget के अंदर अगर वेट करें त्यार मैं कभी purchase करूँ कभी purchase करूँ तो flip card ने अच्छे खासे laptop के बजो वो discount या है आप वहाँ पर जाकि चेक आउट कर सकते हैं और जो laptop आपको ठीक लगता है आपक पहले शुरुआत करते गूगल के pixel 3 XL यहां पर अब रिसेंटी ट्विटर पर किसी ने यहां पर बताया कि गूगल जो pixel 3 XL आएगा कुछ pictures यहां पर पोस्ट किये और इसमें भी आप लोग को इस बार single camera जो देखने को मिलेगा rear के अंदर हाला कि Google ने हमेशा से single camera के साथ में टिक किया है लेकिन Google के जो camera आपको मिलते हैं इन वाले phones के अंदर वो आप किसी दूसरे phone से compete नहीं करवा सकते हैं बहुत यह आपको underrated camera जो इस phone में देखने को मिलता है Google फिर से इस बार प्रूफ किया कि जो pixel 3 XL आएगा इसमें भी आपको single camera देखने को मिलेगा और जो quality वी पिक्सल 3 XL आपको या फिर पिक्सल 3 में भी शायद से आपको notch देखने को मिल सकता है तो जबी यह launch हो गया और additional information आपको मैं तभी दे दोगा साथ आप गूगल का जो आपको Android messaging application मिलता है अपने phones के अंदर फिलाल के लिए जो stock messaging application आपको मिलता है वो upgraded नहीं है लेकिन Google यहाप इसका एक desktop version जो लेकिया आगया है फिलाल के जिस इस Nexus और Pixel devices को यह support करता है जैसे कि WhatsApp को आप web version में यूज़ करते है desktop में कुछ इसी तरीके क कि इस messaging application को आप इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन internet connection के आपको यहाप ज़रूत पड़ीगी और यह chargeable भी हो सकता है क्योंकि हमें पता है कि जो हमारा messaging application था वो free नहीं होता है अब इसके अंदर आप लोगो तुरा सा rich features मिलता है जैसे कि Google previously update लेकिया आया था और यहाप आप लोग GIF images बहुत सारे features यहाँ पर उठा सकते हैं जैसे कि WhatsApp और Facebook अगरा में आप chatting करते हैं कुछ वैसे rich features उठा सकते हैं तो desktop version आ चुका है बहुत सारे Android devices feature में इस update के साथ में जो वो support होने वाले हैं और यहाँ पर आगर आपको Google का Pixel 2 purchase करना है सिर्फ 9000 रुपे के अदर जी हाँ आ लेकिन इसके लिए आपको 8 महीने रुखना पड़ेगा जब जाके आपको यह phone 9000 रुपे में जो वो value पड़ेगा वो कैसे होगा हम आपको यहाँ पर बता रहता हो सबसे पहले आपको यहाँ पर यह phone flip card से purchase करते है तो आपको purchase करने पर 9000 रुपे का जो वो flat discount मिलेगा उसक अगर आप 35,000, 9,000 रुपे में पड़ जाएगा तो आपको यह phone सिफ 9000 रुपे में पड़ जाएगा तो अच्छे बात है कि आप इस्तेमाल भी कर लो उसको बेच भी दो और 8 महीने बाद आपको यहाँ पर 9000 रुपे में यह phone value पड़ता है तो यहाँ पर गूगल के maps को इ मिलता था और within application आप यहाँ पर Uber की caps को जो वो book कर सकते थे बिना Uber की application में redirect किये आप यहाँ पर बता है कि Google ने इस integration को यहाँ पर निकाल दिया है और अब यहाँ पर अगर आपको Uber की caps को book करना है Google के maps के अंदर तो वहीं से आप कर सकते है लेकिन final process यहाँ पर अब होगा अब गूगल यह features को remove कर दिया लेकिन क्यों किया हमें नहीं पता शायद से Uber नहीं बोला होगा कि वो चाहता है कि यहाँ पर अपर अप्लिकेशन के लोग final process यहाँ पर करें तो यह भी खबर यहाँ पर सीक्रीड जो सामने आ गई है और यहाँ फाइनल खबर Google की तरफ से यह पांच billion advertisement last year जो वो mute की गए थी अब यहाँ पर हाला है कि Google ने तो advertisement last year तो 94.5 billion dollar कमा लिया था इतना जाथा Google ने पैसा कमा था लेकिन Google चाहता है कि लोगों को और power देना चाहता है इसका मतलब अब यह है कि आब यूटूब में और Gmail में भी advertisement को block कर सकते जो pop होके आपके सामन आने वाला है तो यहाँ पर artificial intelligence ने हम सभी लोग को बहुत ही ज्यादा help किया और इतना help किया कि यहाँ पर एक US के अंदर radio journalist है इसकी यहाँ पर job और life cost है जो वो safe किया जिया यहाँ यहाँ एक radio journalist है US के जो दो साल से एक ऐसे बिमारी से जूँझ रहा है जो यहाँ पर बराब इसको match करेगा जितनी भी उसने पहले रीडियो में बात किया था और उस लिखने के बाद उसको यहाँ पर text to voice में convert करके रीडियो में यहाँ पर लोगों को फिर से उसकी आवाज सुनाएगा तो यह बहुत ही कमाल की बात है कि लोगों की आवाज जा रही है उसके बाद भी जो 511 और 569 वाले जो वह प्लान मिलते हैं जहां पर आप लोगो 84 डेस की वैलेटी मिलती है और इसके अंदर जो 511 वाला है जहां पर आप लोगो दिन की 2 GB की डेटा मिलती है और जो 569 है उसमें आपको दिन की 3 GB की डेटा मिलते है रिमेनिंग आपको call, SMS वगेरा सब कुछ प्री मिलता है with a catch तो हमें नहीं पता है इनका catch क्या होता है तो यह कुछ नए plans introduced क्या है Vodafone ने आगर आपको planning करना है plan कर रहे है अगर Vodafone की रिचार्ज करने के लिए 84 days के लिए तो आप यह वाली plans से रिचार्ज कर सकते हैं क्या आपको पता है कि दुनिया के अंदर कित था दो हो थैल झाले हुद ख ज्यू आइ एल वागर ल हो एई इल वालीएP आपहरम ke जू कि कर सकते हैं